घर में चाहे कोई भी फेस्टिवल हो, सूजी, आटा और बेसन का हलवा आमतौर पर बनाया जाता है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ bread halwa recipe. जी हाँ दोस्तों, ब्रेड का हलवा बहुत ही टेस्टी लगता है और इसे बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बनाया जा सकता है और ये बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। हेलो फ्रेंड्स, मैं सुशी आज की वीडियो में आप सबका स्वागत करती हूँ। अगर आप मेरे बताए टिप्स को फॉलो करते हैं तो आपका हलवा भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो चलिए अब हम बिना टाइम वेस्ट किए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। आप जितनी मात्रा में हलवा बनाना चाहते हैं उतनी ब्रेड्स ले लीजिए। ब्रेड्स लेने के बाद इनका जो ब्राउन पार्ट है उनको अलग कर दीजिए। इनका जो ब्राउन पार्ट है इनकी भी बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी बनती है। ये मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगी, तो आप वीडियो में अंत तक बने रहना। सभी ब्रेड के ब्राउन पार्ट अलग करने के बाद इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। मैंने सभी ब्रेड्स को एक के ऊपर एक रखकर एक साथ ही काट लिया। आप चाहें तो एक एक करके भी काट सकते हो। इनके टुकड़ों को आप इससे थोड़ा बड़ा भी रख सकते हो। इसी तरह से सभी को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर साइड में रख लेंगे और एक कढ़ाई में हम घी गरम करेंगे। घी के अच्छे से गर्म होने के बाद जो हमने ब्रेड के टुकड़े किए थे उनको गर्म घी में डाल देंगे और इन्हें गर्म घी में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये बिल्कुल गोल्डन नहीं हो जाते। इनको चलाते हुए हमें गोल्डन करना है, वरना ये जल जाएंगे। देखिए हमारे ब्रेड के टुकड़ों का कलर चेंज होने लगा है। ये काफ़ी हद तक गोल्डन नज़र आने लगे हैं। बस हमें इन्हें थोड़ी देर ही घी में और भूनना है। इसके बाद हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। जिस तरह का कलर हमें ब्रेड के टुकड़ों का चाहिए वैसा मिल चुका है। अब इन्हें मैं बाहर निकाल लेती हूँ। देखिए कितने गोल्डन और क्रिस्पी नज़र आ रहे हैं। अब हम दूसरी कढ़ाई या पैन लेंगे और उसमें लगभग दो से तीन चम्मच घी लेंगे। घी के मेल्ट होने पर पंद्रह से बीस काजू और पंद्रह से बीस किशमिश डालेंगे और इन्हें भी अच्छे से भून लेंगे। इन दोनों को हमें तब तक भूनना है जब तक कि किशमिश हमारी फूल नहीं जाती और काजू गोल्डन नज़र नहीं आने लगे। किशमिश और काजू हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इन्हें भी बाहर निकाल लेंगे। अब हम bread halwa के लिए चाशनी तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में लगभग एक गिलास पानी डाला है और उबाल आने पर इसमें एक कटोरी चीनी डाल दी है। हलवा आप मीठा अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो चीनी की क्वांटिटी बढ़ा दीजिए, वरना कम भी कर सकते हैं। जब चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी तो इसमें अच्छे से कलर के लिए दस से पंद्रह केसर के धागे और अच्छे से फ्लेवर के लिए एक चम्मच इलायची पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो।
ब्रेड के हलवे के लिए हमें एक या दो तार की चाशनी नहीं चाहिए, बस हमारी चीनी मेल्ट हो जाए और इसमें अच्छा से बबल्स आने लगे तो हम इसमें ब्रेड के टुकड़े डाल देंगे। हलवे में मेन स्टेप यही है जहां हमें अच्छे से ध्यान रखना होगा, यानी जब आप चाशनी में ये टुकड़े डाल दें तो आपको लगातार चलाते रहना है, रुकना हमें बिल्कुल नहीं है जब तक कि ब्रेड इसमें से अच्छे से घुलने न लगे और ये एक लिक्विड फॉर्म में नहीं आ जाती। बस थोड़ी देर में ये गलने लगेगी, इस तरह की नज़र आने लगी तो आप सेंचुला की मदद से इसे मिक्स करते जाइए और ये मिक्स होने लगेंगी। आपको इसी तरह से उलट पलट करते हुए इसे मिक्स करना है। ब्रेड घुलकर जब इस तरह की नज़र आने लगे तो हम फुल क्रीम एक कप दूध डालेंगे। आप दूध की जगह मावा भी डाल सकते हो। अगर आपके पास फुल फैट दूध है तो आप कम डाल सकते हैं, अगर नॉर्मल गाय का दूध है तो आप दूध की मात्रा बढ़ा दीजिए। मावा, दूध, मलाई जो आपको पसंद हो इसमें डालकर मिक्स कर लीजिए। बस आप इसे लगातार चलाते हुए पकाइए जब तक कि हमारा मिक्सचर है वो घी ना छोड़ने लगे। हमारा हलवा काफ़ी हद तक तैयार हो गया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी डाल सकते हो जो आपको पसंद हो। इसके साथ ही मैंने यहाँ आधा कटोरी मावा ऐड किया है। अगर आपने फुल फैट दूध लिया है तो आप मावा स्किप भी कर सकती हो, लेकिन मावा डालने से इसका स्वाद दुगुना हो जाता है। मावा डालने के बाद हमें थोड़ी देर ही और कुक करना है। देखिए ये मिक्सर है वो घी छोड़ने लगा है और काफ़ी क्रीमी और सॉफ्ट नज़र आने लगा है, यानी हमारा हलवा बनकर बिल्कुल तैयार है। हमारा हलवा कितना क्रीमी और सॉफ्ट नज़र आ रहा है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।